नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे एसबीआई के शेयर के बारे में। यहाँ पे आप देख सकते हैं 180 के ऊपर अभी यहाँ पे ये ट्रेड कर रहा है और कुछ टाइम के अंदर अंदर यहाँ पे उसी लेवल के अंदर अंदर यहाँ पे ये घूम रहा है 174 और 198 के अंदर अंदर। सो जो लोग यहाँ पे पोजीशन बना के बैठे हैं उनको आगे क्या करना चाहिए, यहाँ से अभी होल्ड करें या फिर यहाँ से निकल जाएँ। सो इस इस वीडियो में इसके बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे। सो पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। सो जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दीजिए, साथ में बेल आइकन पे नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए। जो लोग इंट्राडे में अच्छे खासे पैसे कमाना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मैं डेली इंट्राडे कॉल वगैरह प्रोवाइड करता हूँ, आप वहाँ से अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। सो यहाँ पे आप देखिए तकरीबन जो शेयर था ये तकरीबन यहाँ पे आप देखिए 2020 के स्टार्टिंग में यहाँ पे 334 के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा था और अभी आप देखिए 180 के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। सो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इसमें गिरावट देखने को हमको मिली है कोरोना वायरस की वजह से। अभी आने वाले टाइम में हमें इसके क्या लेवल के ऊपर यहाँ पे बाइंग अगर करनी है तो किस लेवल के ऊपर हम बाइंग कर सकते हैं, तो इस वीडियो में इसके बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे। सो जैसे आप देख सकते हैं आज तकरीबन यहाँ पे 0.64% यहाँ बढ़ोतरी देखने को मिली एस बी I N में, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम यहाँ पे देखने को कह सकते हैं हम। यहाँ पे बिल्कुल भी यहाँ पे मूवमेंट नहीं हुई आज के दिन। और यहाँ पे आप वॉल्यूम भी देखिए, वॉल्यूम भी कल के मुकाबले पिछले तकरीबन 15-20 दिन के मुकाबले यहाँ पे बहुत कम है आज के दिन। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो अभी भी शेयर जो है वो कंसोलिडेट कर रहा है और इसी अपने लेवल के अंदर अंदर यहाँ पे घूम रहा है। और साथ में यहाँ पे आप निफ्टी फिफ्टी के ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं, निफ्टी फिफ्टी जो है आज वो तकरीबन डेढ़ परसेंट यहाँ ऊपर की ओर गई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं निफ्टी जो है अपना एक बार लो बनाने के बाद उसके बाद यहाँ से इसने अपसाइड की ओर जाना शुरू कर दिया। लेकिन यहाँ से मैं कहूँगा अगर यहाँ से ये और भी ऊपर जा सकती है, लेकिन मेरे हिसाब से यहाँ मेरे एनालिसिस के हिसाब से यहाँ पे ये ऊपर नहीं जाने इतनी चाहिए। यहाँ पे थोड़े टाइम के बाद यहाँ पे ये फिर से नीचे की ओर आ सकती है, क्योंकि यहाँ पे आप देखिए इसका जो वॉल्यूम है निफ्टी फिफ्टी में आप देखिए टोटल इसका वॉल्यूम की जो कर्व है वो नीचे की ओर आ रही है, यानी कि यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो भी यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है। तो लेकिन प्राइस एक्शन के हिसाब से अब देखिए प्राइस यहाँ से ऊपर जा रहा है, लेकिन वॉल्यूम इसके हिसाब से नीचे की ओर यहाँ पे देखिए डिक्रीज हो रहा है। सो इसका यही तात्पर्य होता है कि यहाँ पे जो इसका जो आगे आने वाले दिनों में हमें बीरिश मूवमेंट देखने को मिल सकता है और यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी जो मार्केट है वो फिर से नीचे की ओर आ सकती है। सो अगर मान लीजिए निफ्टी फिफ्टी यहाँ पे नीचे की ओर आ गई और एस बी I N में हम तब क्या करें, तो यहाँ के यहाँ से मान लीजिए अगर निफ्टी फिफ्टी नीचे आ गई तब एस बी आई जो है वो भी निफ्टी फिफ्टी का एक अच्छा यहाँ पे शेयर है, ये भी यहाँ से थोड़ा और नीचे की ओर आ सकता है और अपना जो इसका लेवल है यहाँ पे तकरीबन 174 के आसपास इसको तोड़ दिया अगर इसने, तो उसके नीचे फिर से ये हमको देखने को मिल सकता है। और 150 के आसपास या 120-30 के आसपास इसका जो अगला लेवल है वहाँ पे ये आ सकता है। तो आप वहाँ पे अगर बाइंग करना चाहिए तो आप वहाँ पे भी बाइंग कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए आपको लगता है कि मेरे हिसाब, मेरे बिल्कुल एनालाइज के विरुद्ध कि यहाँ से ये मार्केट जो है वो ऊपर की ओर जाएगी, तब आप यहाँ से बाइंग कर सकते हैं। अगर आपको करना है तभी भी यहाँ ये लेवल जो मिल रहा है आपको, ये भी बहुत बढ़िया लेवल है। यहाँ पे आप देखिए इसका जो लो बनाया था इसने तकरीबन 174 के आसपास था और अभी यहाँ पे 180 के आसपास यहाँ पे चल रहा है। लेकिन मैं यहाँ से कहूँगा बिल्कुल भी यहाँ पे रिस्क मत उठाइए। अगर आपको यहाँ पे इस एस बी I N में यहाँ पे अगर ट्रेडिंग करनी है, अगर इन्वेस्टिंग करनी ही है, तो यहाँ पे आप थोड़ी यहाँ पे तकरीबन 20-25% जितनी भी आपने क्वांटिटी लेनी है उसके 20% यहाँ पे आप क्वांटिटी ले सकते हैं। अगर मान लीजिए इस यहाँ से ऊपर गया तब भी आप फ़ायदे में रहेंगे, लेकिन अगर मान लीजिए यहाँ से नीचे आ गया तब आपको ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। और यहाँ पे जैसे ही शेयर जो है वो 150 के आसपास अगर आए तो आप यहाँ से फिर से बाइंग कर सकते हैं। सो आपको बिल्कुल भी यहाँ पे जैसे मार्केट का भी कोई भरोसा नहीं है, यहाँ से ऊपर भी जा सकती है और नीचे भी आपको यहाँ पे एक साथ क्वांटिटी कभी भी नहीं लगानी है। आपको यहाँ पे बिल्कुल आराम आराम से थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी करके लेना है जो भी आप शेयर लेना चाहते हैं। सो आप थोड़ी क्वांटिटी यहाँ पे बाय कर सकते हैं। अगर नहीं करना चाहते तो आप यहाँ 174, 175 के आसपास यहाँ पे बाइंग थोड़ी स्टार्ट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए यहाँ से इसने लेवल कोई बड़ी मूवमेंट नहीं आती है हमको पूरी मार्केट में देखने को, तो यहाँ फिर फिर से यहाँ इसी लेवल के आसपास यहाँ से कंसोलिडेट कर सकता है। 174 से 195, 198 के आसपास फिर से जा सकता है। सो आप अगर स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ 174 के आसपास खरीद के 198, 195 के आसपास यहाँ पे फिर से सेल कर सकते हैं और अपना छोटे छोटे यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए रखना है तो आप यहाँ पे थोड़ी यहाँ पे क्वांटिटी खरीद सकते हैं और उसके बाद 150 अगर यहाँ पे इसके लेवल के नीचे अगर यहाँ पे कोई मूवमेंट आती है तो यहाँ से 150 के आसपास अगर फिर से ये शेयर आ सकता है और उसके बाद यहाँ पे आप थोड़ा सा इसमें बाइंग कर सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे बिल्कुल भी मैं ये नहीं कहूँगा कि यहाँ से भी मार्केट बिल्कुल ऊपर जा सकती है। तो यहाँ पे अभी कंसोलिडेट हो रहा है यहाँ पे, और इसका यहाँ पे आप देखिए इसका वॉल्यूम भी जो है वो भी यहाँ पे थोड़ा थोड़ा डिक्रीज होना स्टार्ट हो गया है। सो इसका मतलब यही होता है कि यहाँ पे थोड़ी कोई ना कोई हमको बड़ी मूवमेंट देखने को मिल सकती है अभी थोड़े टाइम के बाद। लेकिन तब तक आप बिल्कुल भी यहाँ पे कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। अगर करना है तो आप छोटी छोटी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सो ये था आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।